हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? आई होप कि आप लोग अच्छे होंगे। और आज के इस वीडियो में हम लोग क्लास टेंथ मैथ के प्रश्नावली पाँच दशमलव तीन के प्रश्न संख्या पाँच को सॉल्व करेंगे। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर लीजिएगा और दोस्तों में शेयर कर दीजिएगा। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। प्रश्न संख्या पाँच है, किसी एपी का प्रथम पद पाँच, अंतिम पद पैंतालीस और योग चार सौ है, पदों की संख्या और सार्व अंतर ज्ञात कीजिए। मतलब हमें क्या याद करना है, यहाँ एपी में प्रथम पद तो दिया गया हुआ है और अंतिम पद भी दिया गया हुआ है और उसका योग भी दिया गया हुआ है। हमें पदों की संख्या यानी कि एन का मान पता करना है और सार्व अंतर डी का मान पता करना है। ठीक है, तो चलिए जो चीज़ दिया गया है पहले इसको लिख लेते हैं, फिर आगे बढ़ते हैं। तो लिखेंगे हल दिया है प्रथम पद यानी कि ए का मान कितना दिया है पाँच, इसके बाद अंतिम पद, अंतिम पद ए एन ये कितना दिया है पैंतालीस, इसके बाद योग क्या होता है एस एन ये कितना है चार सौ। हमें क्या निकालना है एन का मान और सार्वंतर डी का मान। ठीक है, ये चीज़ निकालना है। तो जो चीज़ दिया हुआ है ए एन या एस एन दोनों में से किसी पर भी आप आगे बढ़ सकते हैं। चलिए यहाँ एस एन पर आगे बढ़ते हैं। तो लिखेंगे एस एन बराबर एन बटा दो, चूँकि यहाँ ए एन का मान पता है इसलिए छोटा वाला फॉर्मूला लगा लेंगे, है ना। कौन सा, ए प्लस ए एन वाला। कितना दिया है ये चार सौ, ठीक। एन का मान तो नहीं पता है तो एन ही रहने देंगे, बटा में दो, ए का मान कितना है पाँच, प्लस है तो प्लस, ए एन कितना है पैंतालीस बराबर चार सौ, तो एन बटा दो पैंतालीस और पाँच क्या हो जाएगा पचास बराबर चार सौ, काट देंगे तो पच्चीस दूना पचास, ठीक। इसलिए एन बराबर क्या हो जाएगा चार सौ ऊपर चला जाएगा और ये पच्चीस आ जाएगा नीचे में क्योंकि ये गुना में है। ठीक है, जब काटेंगे तो सोलह बार में ये पूरा पूरा कट जाएगा, यानी कि एन का मान कितना हुआ सोलह, और यही क्या हो जाएगा इसका आंसर हो जाएगा। अब हमें क्या ज्ञात करना है, तो अब हमें डी का मान पता करना है। ठीक है, तो डी का मान पता करने के लिए ए एन के फॉर्मूला पर आगे बढ़ेंगे। ठीक, तो ए एन बराबर क्या होता है ए प्लस एन माइनस एक गुने डी। ए कितना दिया है, तो ए दिया है पैंतालीस, कितना दिया है पैंतालीस, ए का मान कितना है, तो ए का मान है पाँच, तो यहाँ लिखेंगे पाँच, प्लस है तो प्लस, एन का मान कितना आया सोलह, तो यहाँ सोलह माइनस का एक गुण डी, डी का मान कितना है तो नहीं पता है, यही तो हमें निकालना है, है ना, तो इसके जगह पर डी ही रहने देंगे, बराबर में पैंतालीस, ठीक। तो पाँच प्लस सोलह में से एक घटाएंगे तो पंद्रह, और डी से गुना करेंगे तो ये हो जाएगा पंद्रह डी बराबर पैंतालीस, ठीक है। अब देखिए पंद्रह डी बराबर पैंतालीस पहले लिखेंगे और प्लस का पाँच जब इस तरफ आएगा तो ये हो जाएगा माइनस का पाँच, तो पंद्रह डी बराबर कितना होगा, तो पैंतालीस में से पाँच घटाने पर कितना होगा चालीस, इसलिए डी बराबर चालीस ऊपर चला जाएगा और ये आ जाएगा नीचे, ठीक। काटेंगे तो पाँच तिया पंद्रह और पाँच अठे चालीस, ठीक, कितना आया आठ बटा में तीन आया, किसका मान, डी का मान, और यही क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। ओके, तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि आपको ये सवाल समझ में आ गया होगा। अगर किसी प्रकार का कोई डाउट हो तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं, मैं कोशिश करूंगा आपके कमेंट का जवाब देने का। और दोस्तों हमने पिछले साल तक पूरे सिलेबस को कंप्लीट कर रखा है, जिसका अलग-अलग प्रश्नावली के हिसाब से प्लेलिस्ट बना हुआ है और उस प्लेलिस्ट का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और ऊपर प्लेलिस्ट में दिया गया हुआ है। आप चाहो तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर देख सकते हो, नहीं तो डायरेक्ट प्लेलिस्ट से भी देख सकते हो। तो फिर मिलते हैं एक और वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।